दोस्तों, अगर आप ऑक्सीजन का प्लांट लगाने की सोच रहे हैं तो यकीन मानिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको वो सारी जानकारी देंगे जो एक ऑक्सीजन प्लांट लगाने के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है। जैसे कि आपको इसमें कौन से स्टेप फॉलो करना होगी, आपका कितना इन्वेस्टमेंट होगा, साथ ही साथ आपको इसमें कितना रिटर्न मिलने वाला है। तो ये सारी जानकारी हम आपको देंगे, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार अपने इस चैनल पर आए हैं और आपने अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए। यूँ तो हमारे वातावरण में कई तरह की गैसेस होती हैं दोस्तों, लेकिन जैसा कि हम सभी जानते हैं उनमें से ऑक्सीजन ही एक ऐसी मात्र गैस है जिसके बिना हम जीवन की कल्पना बिल्कुल भी नहीं कर सकते। दूसरी ओर जैसा कि हम सभी जानते हैं, कोरोना जैसी खतरनाक बीमारी के चलते मरीजों की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और साथ ही साथ अस्पतालों में ऑक्सीजन के सिलेंडरों की कमी होने लगी है। ऐसे में यदि आप इसका मैन्युफैक्चरिंग प्लांट शुरू कर देते हैं तो आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इस बिज़नेस को शुरू करने से पहले आपको इसके कुछ स्टैंडर्ड्स फॉलो करना होंगे। जैसे कि हम आपको बता दें कि मेडिकल ऑक्सीजन गैस जो सिलेंडर्स में अवेलेबल होती है वो पूरी तरह से प्योर होती है, मतलब कि वो पूरी तरह से शुद्ध होती है, उसमें किसी भी तरह की अशुद्धि नहीं होती। मतलब दोस्तों, आपको ये पूरी तरह से सुनिश्चित करना होगा कि जो ऑक्सीजन गैस आप सिलेंडर में भरने वाले हैं उसमें किसी भी प्रकार का विषाक्त पदार्थ या अन्य रसायन तत्व मौजूद ना हो, वो प्रदूषण से पूरी तरह से साफ हो, जिसकी वजह से उसका उपयोग करने से किसी भी मरीज को कोई भी परेशानी ना हो। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि आपको गैस सिलेंडर का ये बिजनेस शुरू करने के लिए किन किन स्टेप्स को फॉलो करना होगा। तो सबसे पहले स्टेप होती है दोस्तों, medical oxygen cylinder की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से संपर्क करना। अब आपको ये संपर्क क्यों करना होता है ये भी हम आपको बता दें, क्योंकि यही यूनिट है जो आपको ऑक्सीजन मैन्युफैक्चरिंग से लेकर उसके सिलेंडर फिलिंग तक की सारी जानकारी आपको देगी। इसके बाद आप अपने बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं। इसकी नेक्स्ट स्टेप में आपको ये पता होना चाहिए कि medical oxygen cylinder business के लिए आपको कौन-कौन से उपकरण की आवश्यकता लगने वाली है। आपको मेडिकल ऑक्सीजन बिजनेस की लॉजिस्टिक को भी समझने की आवश्यकता होती है। आपको ये बात सुनिश्चित करना होगी कि ऑक्सीजन का उत्पादन करने के लिए आपको कौन-कौन से उपकरण आवश्यक रहेंगे। यूँ तो बाज़ार में कई ऑक्सीजन कंस्ट्रक्शन उपलब्ध हैं, लेकिन ऑक्सीजन सप्लाई बिजनेस में कुछ एक्स्ट्रा उपकरण भी होते हैं जिसकी आपको आवश्यकता होती है, जो हम आपको बता दें, जैसे कि प्रवाह मीटर है, दबाव गेज है, ऑक्सीजन मास्क है, प्रवेशनी है और अन्य कई एलिमेंट होती हैं जो पूरे सिस्टम को एक साथ फिट करने के लिए ज़रूरी होते हैं। एक बार आपको इन उपकरणों की जानकारी हो जाती है तो आपको पूरी तरह से समझ में आ जाता है कि आप किस तरह से अब ऑक्सीजन गैस को प्रोड्यूस कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप अब आपको फॉलो करना होती है वो है medical oxygen gas cylinder का परिवहन। Medical oxygen gas cylinder का परिवहन कोई आसान काम नहीं होता, उसके लिए कई ज़्यादा स्टैंडर्ड्स होते हैं जो आपको फॉलो करना होते हैं। जैसे कि आपने रिसेंटली एक केस सुना होगा जिसमें ऑक्सीजन गैस अस्पतालों तक ट्रांसपोर्ट की जा रही थी तो रास्ते में ही लीक हो गई। तो दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा ध्यान के साथ, बहुत ही ज़्यादा सूझबूझ के साथ इसका ट्रांसपोर्ट किया जाता है। मतलब oxygen gas cylinder के प्रोडक्शन में आपको जितने स्टैंडर्ड फॉलो करना होते हैं, उतने ही स्टैंडर्ड आपको उसके ट्रांसपोर्टेशन में भी फॉलो करना होंगे। अब हम आते हैं सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण पॉइंट की ओर। दोस्तों, मेडिकल ऑक्सीजन गैस के सिलेंडर के बिजनेस के लिए आपको एक सबसे महत्वपूर्ण चीज़ की आवश्यकता होती है, वो है उसका लाइसेंस। दोस्तों, अगर आप किसी भी प्रकार का मेडिकल से रिलेटेड बिजनेस शुरू कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपके पास लाइसेंस और अनुमति ज़रूर हो। जैसे कि दोस्तों, आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो, मगर आपको कोई भी मेडिकल जो कि विशिष्ट मेडिकल उपकरण है और उसे आप बेचना चाहते हैं तो आपको लाइसेंस की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। इसलिए राज्य स्तर पर उसके लिए कुछ पैरामीटर्स होते हैं। आप सबसे पहले उसकी जानकारी निकालिए और उसकी जितनी भी रिक्वायरमेंट्स है उसे पूरा कीजिए और लाइसेंस प्राप्त कीजिए। आप जिस भी स्थान पर ये अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं उसके लिए आपको स्थानीय बोर्ड से अनुमति लेना होगी, वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपका ये बिज़नेस सुचारू रूप से चले तो उसके लिए कुछ कानूनी गाइडलाइंस भी होती हैं जिसे आपको फॉलो करना होगा। जैसे कि आपके राज्य स्तर पर कुछ निगमन कानून होंगे, उसकी जांच करना होगी, तो ये सारे पैरामीटर्स भी आपको ज़रूर देखना पड़ेंगे। अब हम बात करते हैं कि medical oxygen gas cylinder business के लिए आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा। दोस्तों, medical oxygen gas cylinder business एक तरह का बहुत बड़ा प्लांट होता है। इसे शुरू करने के लिए आपको कुछ बहुत अधिक पूंजी की आवश्यकता होती है। आपको अपने लक्ष्य को पूरा करने के लिए इसमें कम से कम 10 से 20 लाख रुपए तक का इन्वेस्टमेंट करना होगा। इस बिजनेस में इससे ज़्यादा भी इन्वेस्टमेंट करने की आवश्यकता पड़ सकती है। इसके लिए आप बैंक से लोन भी ले सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं medical oxygen gas cylinder के बिजनेस में आपको कितना प्रॉफिट हो सकता है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, इन दिनों कोरोना वायरस के चलते देश में oxygen gas cylinder की कमी हो गई है, जिसके कारण इसकी मांग बहुत अधिक बढ़ गई है। ऐसे में दोस्तों, अगर आप इस तरह का बिजनेस शुरू करते हैं तो इससे इन दिनों में आपको बहुत अधिक मुनाफा हो सकता है। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि इस गैस सिलेंडर के बिजनेस में आपको कौन-कौन से रिस्क उठाना पड़ सकते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं, oxygen gas cylinder में दबाव बहुत अधिक होने के कारण इसके ट्रांसपोर्टेशन की सुरक्षा को लेकर एक बहुत बड़ा रिस्क होता है। इसमें विशेष प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए काम करना पड़ता है। इसमें इसलिए सबसे ज़्यादा रिस्क की संभावनाएं होती हैं। तो इस तरह कोरोना के इस काल में इस बिज़नेस की शुरुआत करके आप लाखों की कमाई करने का मौका प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन इस बिज़नेस में आपको काफ़ी सावधानी बरतने की भी आवश्यकता होती है, जिसका आपको ध्यान रखना होगा। तो दोस्तों, ये सारी स्टेप्स थी जो हमने आपको बताया, आपको क्या-क्या फॉलो करना होगा, आपका कितना इन्वेस्टमेंट होगा, क्या प्रॉफिट होंगे, क्या रिस्क आपको हो सकता है। तो ये सारे स्टेप्स अगर आप प्रॉपरली फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आप अपना एक अच्छा बिजनेस प्लांट स्टार्ट कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इसके अलावा भी आपकी कोई क्यूरी है तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बता सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। फिर से मिलते हैं एक नई धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।